दोस्तो एक भाई ने मुझसे एक सवाल पूछा जो सवाल पढ़कर मुझे थोड़ी सी हसी आ गई दोस्तो उस भाई का जो सवाल था ना ओ एकदम दोस्तो पॉइंट का था मतलब ओ जो सवाल था ना एकदम अच्छा था और उस सवाल का आना हर एक पूरुष के दिमाग में लाजमी था दोस्तों उस भाई का सवाल क्या था आपको पता है कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई मुझे ऐसी मतलब ओरत की कमजोरी बता जो कमजोरी पता चलने के बाद मैं किसी भी ओरत को अपने मुठी में रख सकता हूँ और अगर मुझे आउरत की कमजोरी पता चलती है तो मुझे अगर किसी भी आउरत के पास कोई ना कोई काम होगा तो मैं उस आउरत से काम निकलवा सकता हूँ मतलब घुमा फिरा के मुझे आउरतों की ऐसी कमजोरी बता जो कमजोरी पता चलने के बाद मैं आउरत को अपने पूरे की पूरे वश में कर सकता हूँ दोस्तो इसके ही बारे में आज मैं आपका भाई आपको सब कुछ बताने वाला हूँ आज मैं आपको आउरतों की ना ऐसी कुछ कमजोरिया बताने वाला हूँ जो कमजोरिया पता चलने के बाद आप किसी भी आउरत को ओचाई कितनी भी सुन्दर हो या फिर ओचाई कितनी भी दिखने में बेकार हो आप किसी भी आउरत को मतलब छोटी, मूटी, गूरी, कुई आप उसको अपने वश में कर सकते हो और आपका अगर किसी भी अवरत के पास कोई ना कोई काम होगा तो आप उस काम को उससे एकदम अच्ची तरीके से निकलवा सकते हो तो दोस्तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टन्ट है तो वीडियो को दोस्तो पूरा दे को आउरतों की कमजोरी, आज मैं आपको बताने बाला हूँ अवरतों की कॉण सी कमजोरी होती है जो ध्यान में रख कर आप किसी भी आउरत को अपने मुट्टी में रख सकते हो तो दोस्तो सबसे पहली जो कमजोरी होती है और अच्ची कूण सी होती है कि Emotional Behavior, मतलब भौक- स्वभाव या फिर आप उसको प्यार भी रस्तों बोल सकते हो मतलब रस्तों क्या होता है कि आउरत का जो दिल होता है न वो एकदब नाजुक होता है मतलब अगर कोई भी पुरुष उसके साथ emotional bonding बना लेता है मतलब उसके साथ emotional रिष्टा एक मतलब भवक होकर उसका दिल जी गुषता है और उस अवरत के साथ एकदब अच्ची तरीके से emotional bonding बना लेता है और उससे प्यार प्यार में अगर कोई भी चीज बोलता है कि मुझे ना ऐसा-ऐसा करना है तो क्या आप मेरा साथ दोगी क्या या फिर मुझे ना आपसे ऐसा-ऐसा काम है क्या आप मेरा काम करो होगी क्या तो वो अवरत ना उसको ना बिल्कुल भी नहीं बोल पाती क्योंको अगर आप किसी भी अवरत के दिल में गुषते हो और उसके साथ emotional bonding बनाते हो तो उससे कोई भी काम निकलवाना आपके लिए ये दोस्तो बायहात का खेल होता है पर दोस्तो अवरत के दिल में गुषना और उसके साथ emotional attachment बनाना ये दोस्तो उतना ही एकदम difficult होता है जितना आपको लगता है मतलब ये बहुत ज्यादा कठीन प्रसेस दोस्तो होती है पर कठीन है पर एक बार अगर आप किसी भी अवरत के दिल में गुष गए तो उससे आप कोई भी काम निकलवा सकते ह दोस्तो ये भी दोस्तो बड़ा सच है तो ये सबसे पहली कमजोरी है और उसके बाद दोस्तो जो दूसरी कमजोरी है और उसके बाद दोस्तो जो दूसरी कमजोरी है और उसके बाद दूसरी कमजोरी है और उसके बाद दूसरी कमजोरी है और उसके बाद दूसरी कमजोरी ह तो आउरत ये वहाँ पर दोड़ी ठली जाती है मतलब दोस्तो इससे साविट क्या होता है कि आउरतों के अंदर मानो या ना मानो थोड़ा ना थोड़ा तो लालच होता है और आउरत की लालच एक सबसे बड़ी कमज़ुरी है और अगर कोई पूरुष उसको किसी भी देता है कि अगर तुम मेरा ऐसा काम करोगी तो मैं तुम्हें ऐसी वस्तु दूँगा तो इसके बदले में तुमको ओचीज दूँगा तो आउरत को यह लालज देखकर आउरत उस पुरुष का काम ज्यादातर कर देती है क्योंकि आउरत के अंदर थोड़ा बहुत लालज द दोस्तो आउरत के अंदर डर ज्यादा होता है मतलब आउरत को किसी भी चीज़ का डर जल्दी से लग जाता है तो अगर कोई भी पुरुष उसको डराता है कि अगर तुमने मेरा ऐसा कम नहीं ना किया तो मैं तुम्हें ऐसा करूँगा मतलब उसको किसी भी चीज़ का डर दिखाता है जो दोस्तो ए जो कमजोरी है ना इस कमजोरी का फाइदा प्लीज दोस्तो मत उठाओ प्र मैं आपको बता रहा हूं कि अगर कोई भी पूरुष किसी आवरत को किसी निया किसी चीज़ का डर दिखाता है तो आउरत वहाँ पर दोस्तो तुरंत उस पुरुष का काम कर देती है तो दोस्तो बताने की बात क्या है कि अगर कोई भी पुरुष किसी भी आउरत को किसी ना किसी चीज़ का डर दिखाता है कि तुमने मेरा काम नहीं ना किया तो मैं ऐसा करूंगा वैसा करूंगा तो आ लार, लालच और डर ए दोस्तों तीन कमजोरी आउरतों की सबसे बड़ी कमजोरी दोस्तों मानी जाती है और दोस्तों किसी भी पूरुष को ए आउरतों की तीन कमजोरी पता चल गई तो वो किसी भी आउरत को अपने मुठी में कर सकता है अपने वश में कर सकता है तो बस अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद